हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पुराने socks के ढेर सारे आइडियाज़। तो मेरे पास ना कुछ socks नई थी जो जिनका ना पेयर गुम गया था और कुछ पुरानी socks थी, तो उन्हीं के आज मैं बहुत सारे आइडियाज़ आपके लिए लेके आई हूँ जो ना आपके डेली लाइफ में बहुत काम आने वाले हैं। तो आई होप आपको आज की वीडियो भी पसंद आएगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो कैसी लगी, कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आइडिया नंबर वन से। तो देखिए मेरे पास ना इस तरीके की चेयर थी। अगर आपके घर में इस तरीके की वुडन चेयर या कोई भी चेयर हो ना जिसके नीचे स्टॉपर नहीं होते, तो वो ना बहुत आवाज़ करती है और हमारा फर्श भी खराब होता है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, पुरानी socks ले लीजिए। कोई भी socks आप ले सकते हैं। मैंने अपनी यहाँ पे छोटी जो बेटी है ना उसकी पुरानी socks ली हैं। और उसके बाद क्योंकि ये काफ़ी लूज़ है तो इसलिए हमें क्या करना है ना, जो इस तरीके से उल्टा इसे पहना लेना है। उसके बाद ना जितना भी एक्स्ट्रा है ना उसे आपको सुई धागे से देखिए इस तरीके से सिल लेना है। तो बिल्कुल टाइट टाइट साथ में देखिए मैं इसे सिल लूंगी। ध्यान रखिएगा मैंने ना इसे उल्टी तरफ से सिला है, ये देखिए। तो ये हमने इसे सिल लिया। अब ना हम इसे सीधा कर लेते हैं। तो अंदर वाला कट नहीं करना है, इसके अंदर ही रहने दीजिएगा। उससे क्या होगा ना, ये बिल्कुल अच्छे से फिट रहेगी और बिल्कुल भी निकलेगी नहीं। ये देखिए। तो देखिए मैंने मेरे पास चार अलग-अलग कलर की socks थी, तो मल्टी कलर में देखिए इस तरीके से मैंने इन्हें नीचे लगा दिया है। तो अब ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेंगी जब भी मैं चेयर को खिसकाऊंगी। फर्श भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, फर्श पे स्क्रैचेस भी नहीं पड़ेंगे। छोटा सा आइडिया था, आई होप आपको पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो देखिए हम सभी के पास इस तरीके से बॉक्सेस वगैरह होते हैं, तो उसमें कई बार ना हम बैंगल्स रख देते हैं, तो इस तरीके से बैंगल्स रखने में टूट भी जाती हैं और वो अच्छे से ऑर्गेनाइज भी नहीं होती। तो इनके लिए आप पुरानी socks यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने छोटा डब्बा था इसलिए यहाँ पे बच्चों वाली socks ली है। अगर आपके पास बड़े साइज़ का बॉक्स है ना तो आप बड़े वाली socks यूज़ कर सकते हैं। और उसके बीच में देखिए मैंने कतरनों को फिल कर दिया है और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे अंदर की तरफ को फोल्ड कर दिया है। तो अब ये बिल्कुल बॉक्स के साइज का देखिए मेरे पास रेडी हो गया। अब हम इसमें जितनी भी चूड़ियां हैं ना सारी चूड़ियां रख देंगे। और अगर आप इसमें मेटल की चूड़ियां भी रखते हैं तो उनकी शेप भी खराब नहीं होगी। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारी चूड़ियां आ गई इसमें। तो आपने देखा ना पहले कितना मैसी था बिल्कुल, और वही चूड़ियां मैंने सारी जितनी आपको दिखाई थी कितने अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गई। तो अगर आपके पास पुरानी socks है ना तो आप इस तरीके से उसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद ट्रांसपेरेंट लिड को मैंने यहाँ पे लगा दिया और ये देखिए हमारा प्यारा सा बॉक्स बिल्कुल रेडी हो गया है।
तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया देखिए, हमारी पार्टी वियर सैंडल, बेली वगैरह या शूज़ वगैरह होते हैं ना, तो उनको हम इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके रखते हैं। लेकिन क्या होता है ना, ऐसे रखने से ना ये देखिए बिल्कुल अंदर की तरफ दब गया और साइडों से ना कट भी जाता है। सेम वे में अगर कोई स्टोन वाली आपकी सैंडल वगैरह है ना, तो वो भी इस तरीके से देखिए दब जाती हैं और ख़राब हो जाती हैं। और सेम प्रॉब्लम ना शूज़ वगैरह के साथ भी होती है। तो आप क्या कर सकते हैं, पुरानी socks ले लीजिए और पुरानी socks को ना आपको देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और जो भी आपका शूज़ या सैंडल वगैरह है ना, उसके अंदर इस तरीके से रखना है। ऐसे रखने से क्या होगा, ये जितना भी कहीं पे भी आप स्टोर करके रखेंगे ना इन्हें, तो ये बिल्कुल भी ना इसकी शेप खराब नहीं होगी। ये देखिए, तो ये वाला आइडिया ना पुराने आपके शूज़ हैं, सैंडल हैं, कोई भी पार्टी वियर सैंडल है, शूज़ है, उनके लिए ना आप ट्राई कर सकते हैं। बच्चों के शूज़ पे, बड़ों के शूज़ पे, कहीं पे भी देखिए ट्राई कर सकते हैं। तो अब ना आराम से देखिए मैं इसे ऑर्गेनाइज कर लूँगी और बिल्कुल भी इनकी शेप वगैरह कुछ भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए, तो छोटी सी ट्रिक है देखिए, पुरानी socks हम सभी के पास होती हैं, तो आप इस तरीके से उनका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। आइडिया में देखिए अगर हम कहीं ट्रैवलिंग वगैरह करते हैं तो भी काम आने वाला है, जैसे शिफ्टिंग वगैरह करते हैं ना घर की, तो ये वाला आइडिया आपके काम आएगा। और वैसे भी अगर आप ऑर्गेनाइज करके रखना चाहते हैं ना क्रॉकरी वगैरह, तो भी ये आइडिया आपके काम आएगा। अगर हम ऐसे ही रख देते हैं तो ग्लासेस वगैरह ना हमारे टूट जाते हैं, तो अगर आप इन्हें इस तरीके से socks में ऑर्गेनाइज करके रखेंगे तो ये आपस में टकराएंगे नहीं और बिल्कुल अच्छे से देखिए ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। तो पुरानी socks का आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं है आप ग्लासेस वगैरह के लिए यूज़ करें, अगर आपके पास दूसरी वाली क्रॉकरी है ना देखिए इस तरीके की, तो उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ऐसे ही रख देंगे ना तो ये टूट जाएगी, तो इसके लिए देखिए आप क्या कर सकते हैं, socks को ना कट करके हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो मैंने ना यहाँ socks को कट कर लिया है। उसके बाद जो भी हमारी क्रॉकरी है ना, इसके बीच में हम इस तरीके से रखते रहेंगे socks को। इससे क्या होगा, ये आपस में नहीं टकराएंगे और बहुत अच्छे से हमारे ना ऑर्गेनाइज रहेंगे। ये देखिए, तो अब ये बिल्कुल भी नहीं हिलेंगे और बिल्कुल अच्छे से कहीं भी आपने क्रॉकरी को रखना है ना, देखिए इस तरीके से आप socks का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से काट के यूज़ कर लीजिए, या जैसे मैंने ग्लासेस वगैरह में यूज़ किया था ना वैसे यूज़ कर लीजिए। तो छोटा सा आइडिया है देखिए, पुरानी socks का आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और शिफ्टिंग वगैरह में नहीं ये आइडिया आपके बहुत काम आएगा। तो अब ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, अच्छे से टेप लगा के किसी बॉक्स में आप इन्हें इस तरीके से पैक करके रख लीजिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया।
तो मेरे पास ना इस तरीके के छोटे-छोटे प्लांट्स थे, क्योंकि ये वाइट कलर के थे तो बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं। तो मैंने क्या किया, एक पुरानी socks ले ली, उसे कट कर लिया और देखिए इस तरीके से इनका कवर बना लिया। क्योंकि ये छोटे साइज़ के थे तो यहाँ मैंने अपनी छोटी बेटी की socks ली है। अगर आपके पास बड़े साइज़ के प्लांट है ना तो उसके लिए आप दूसरी बड़ी वाली socks का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए छोटा सा आइडिया था, I hope आपको पसंद आया होगा। तो इस तरीके से छोटे साइज़ के गमले बड़े साइज़ के गमलों का कवर बनाने के लिए ना, उन्हें डेकोरेट करने के लिए आप socks का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो देखिए इस आइडिया में ना आप यूज़ कर सकते हैं इसका ना ऑयल की बोतल के लिए। तो क्या होता है, ऑयल हमारा जब हम यूज़ करते हैं तो साइडों में गिर जाता है और जहाँ भी हम फ्लोर पर इन बोतल को रखते हैं ना वो फ्लोर पूरा ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से अगर आप socks को इन बोतल में पहना देंगे ना तो जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो सौ ये जो socks है ना वो सोख लेगी और बिल्कुल भी आपका फ्लोर कहीं पे गंदा नहीं होगा। तो किसी भी तरह की ऑयल की बोतल हो ना उसके लिए ना आप ये वाला आइडिया ट्राई कर सकते हैं। जो हेयर ऑयल की बोतल होती है ना उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं। कई बार हमारे पास बड़ी-बड़ी बोतलें होती हैं, तो मेरे पास बड़ी नहीं थी, मैं छोटी में आपको देखिए कवर बना के दिखा रही हूँ। तो बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने फर्स्ट चेयर का कप बनाया था ना, बिल्कुल वैसे ही मैंने इसे इसके साइज़ का बना लिया है। तो अब जब भी हम ऑयल यूज़ करेंगे ना तो जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे नहीं गिरेगा। तो इस तरीके से देखिए आप ना socks का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया क्या होता है ना, कई बार हमें इस तरीके से पैड वगैरह कैरी करना होता है तो ट्रांसपेरेंट लिफाफे में रख के लेके जाएं तो अच्छा नहीं लगता। तो आप क्या कर सकते हैं ना, इस तरीके से उसको socks में डाल के कैरी कर सकते हैं। और अगर आपके घर में बच्चे स्कूल वगैरह जाते हैं ना, आपकी बेटी, तो उसे भी देखिए इस तरीके से कैरी करने के लिए स्कूल बैग में वो आराम से रख सकती है। छोटा सा आइडिया था, छोटी सी ट्रिक थी, I hope आपको पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया देखिए इस तरीके से जो हम सीख वाला झाड़ू यूज़ करते हैं ना, कई बार हम यूज़ करते हुए हमारे हाथों में बहुत लगता है, तो उसके लिए आप यहाँ पे socks का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मेरी छोटी बेटी की socks ली है। अगर आप बड़ी वाली socks यूज़ कर रहे हैं ना तो जैसे फर्स्ट आइडिया में मैंने एक्स्ट्रा आ, सिल लिया था ना, हाथ से सिल के दिखाया था आपको, तो आप वैसे सिल लीजिएगा। और अगर आपकी socks छोटी वाली यूज़ कर रहे हैं तो वो आपकी देखिए इस तरीके से फिट आ जाएगी। तो इस वाले आइडिया को भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो अब बिल्कुल भी आप झाड़ू लगाएंगे ना तो सीख इसकी हाथ में नहीं लगेगी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया में देखिए आप इस आइडिया को ना बहुत चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको किचन के जो खाली पैकेट्स हमारे पास बच जाते हैं ना उनके लिए यूज़ करके दिखा रही हूँ। तो socks को ना आपको इस तरीके से कट करके रख लेना है। ये थोड़े से पीसेस ना एक छोटे से डब्बे में आ, डाल के आप रख लीजिए और जब भी ज़रूरत हो ना उन्हें आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी छोटा सा डब्बा लीजिए, उसमें डाल के ना ये छोटे-छोटे पीस रबर बैंड्स किचन में रख लीजिए और उसके बाद ना इस तरीके से आप उनका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया।
तो देखिए इस तरीके से ना पिन्स वगैरह, सुई वगैरह ऑर्गेनाइज करने के लिए भी ना आप socks का यूज़ कर सकते हैं। तो करना क्या है, देखिए आपको ना socks को इस तरीके से उल्टी तरफ करना है, फिर हल्का-हल्का रोल करते रहना है। तो आपका ना एक पफ जैसा बन जाएगा यहाँ पे, ये देखिए। उसके बाद क्या करना है, जितनी भी अभी मैंने आपको नीडल्स दिखाई थी ना, वो आराम से देखिए आप इसमें लगा लीजिए। और उसके बाद जो मैंने अभी आपको बॉक्स दिखाया था ना, ये मैं उसी बॉक्स में रख दूंगी। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा ऑर्गेनाइज हो गया। अब इसे हम यहाँ पे बॉक्स में रख देते हैं, ये देखिए। तो आप ये वाला छोटा सा आइडिया भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया देखिए, अगर आप सिलाई का काम करते हैं, आपके पास लेसेस है ना, तो उन्हें भी ऑर्गेनाइज करने के लिए आप पुरानी socks का यूज़ कर सकते हैं। करना क्या है, देखिए जैसे मैंने आपको किचन वाला आइडिया बताया था ना, वही वाला आइडिया यहाँ पे भी ट्राई कर सकते हैं। देखिए तो इसी तरीके से रबर बैंड्स बना लेने हैं आपको और इन रबर बैंड्स का हम यूज़ कर सकते हैं। तो इन रबर बैंड्स का ना बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हैं। देखिए तो बिल्कुल अच्छे से देखिए हमारी लेसेस ऑर्गेनाइज हो जाएंगी और बिल्कुल भी मैसअप नहीं होगा। इवन जो इस तरीके के रोल होते हैं ना, उन्हें भी आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं इस रबर बैंड से। देखिए तो ये खुल जाते हैं, तो इसके लिए देखिए यहाँ पे मैं रबर बैंड लगा दूंगी। तो पुरानी socks का देखिए आप इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं। तो छोटा सा आइडिया था, I hope आपको पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया में देखिए इस तरीके से हमारे पास अम्ब्रेला होता है ना, उसे कवर करने के लिए भी आप पुरानी socks का यूज़ कर सकते हैं। एक तो आपकी अम्ब्रेला बिल्कुल अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगी और दूसरा धूल मिट्टी से गंदी भी नहीं होगी। अब कहीं भी आप इसे हैंग कर लीजिए। तो प्यारा सा अम्ब्रेला कवर हमारा यहाँ पे देखिए बन के रेडी हो चुका है। छोटा सा आइडिया था, I hope आपको पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया।
आइडिया के लिए देखिए मैंने ना एक कपड़े का बेस ले लिया, कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। उसके बाद ना socks को कट करके देखिए साइडों से मार्जिन छोड़ देना है डेढ़ डेढ़ इंच का, और फिर ना आपको इस तरीके से socks को रख लेना है। तो यहाँ पे मैं छोटे साइज का बना रही हूँ बाथरूम के आगे रखने के लिए। आप ना इसे छोटे बड़े साइज में भी आराम से बना सकते हैं। Socks को मैंने इस तरीके से रख दिया। अब एक और कपड़ा लेना है जो बीच में सेंटर के बराबर हो, और जो हमने बाहर की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था ना, उसे हम फोल्ड करेंगे इसके ऊपर और पिन कर लेंगे। तो ना बिल्कुल अच्छे से मैं इसे पिन कर लूंगी। अगर आपके पास पिन्स नहीं है ना, तो आप ना हाथ से कच्चा भी कर सकते हैं। तो ये मैंने कर लिया। अब ना हम इस पे सिलाई लगा लेते हैं सिलाई मशीन से। तो यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी, जहाँ पे भी पिन्स आती रहेंगी उन्हें निकालते रहिए और सिलाई को आप इस तरीके से कंप्लीट कर लीजिए। तो पूरा हम पहले इसका बॉर्डर स्टिच कर लेंगे, उसके बाद ना इसके बीच बीच में भी मैं सिलाई लगा के पूरा अच्छे से इसे क्विल्ट कर लूंगी।
ये देखिए, तो इसे ना आप छोटे साइज में, बड़े साइज में, किसी भी साइज में आराम से बना सकते हैं। तो बाहर के लिए आप कोई भी बेडशीट, कोई भी सोफा कवर, कोई भी पुराना कपड़ा यूज कर सकते हैं। तो देखिए प्यारा सा मेरा मैट बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। क्योंकि इसके अंदर मैंने socks डाली हैं तो बहुत अच्छे से पानी को सोख लेगा। तो कहीं भी बाथरूम के आगे आप इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया।
तो नेक्स्ट आइडिया में ना मैं यूज़ करने वाली हूँ, देखिए वेस्ट इस तरीके से डब्बे का। आपके पास किसी भी तरह का डब्बा हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। करना क्या है, कुछ नहीं करना, ना socks को काटना है ना कुछ करना है, बस socks को ना देखिए आपको इस तरीके से इसके ऊपर डाल लेना है। ये देखिए, तो बिल्कुल अच्छे से यहाँ से हो गया। अब क्या करना है, ये जो जितनी भी एक्स्ट्रा socks है ना, आ, या तो आप इसे काट सकते हैं, नहीं तो काटना, अगर आप काटना नहीं चाहते ना तो उससे भी अच्छा आइडिया ना इसे ना अंदर की तरफ को फोल्ड कर लीजिए। तो पहले देखिए मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से टाइट कर लिया, उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा था ना इसे ना हम अंदर की तरफ को फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो जो इसका ऊपर वाला इलास्टिक है ना उसकी वजह से ये बहुत अच्छे से इस पे टिका रहेगा। ये देखिए, और ये प्यारा सा देखिए पेन स्टैंड हमारा बनके रेडी हो चुका है। इसका ना आप मल्टी यूज कर सकते हैं, पेन वगैरह रखने के लिए, बाथरूम वगैरह में हैंग करके रख दीजिए, इसमें कोलगेट वगैरह, ब्रश वगैरह रखने के लिए, किचन में स्पून वगैरह रखने के लिए यूज कर सकते हैं। कोई छोटे-मोटे प्लांट्स वगैरह लगा सकते हैं इसके अंदर और अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। तो एक छोटा सा बॉक्स देखिए हमने यहाँ पे बना लिया है जिसका ना आप मल्टी यूज कर सकते हैं। तो छोटा सा आइडिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट बना है, बहुत जल्दी बन जाता है। I hope आपको पसंद आया होगा। तो ये थे कुछ छोटे-छोटे आइडियाज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किए। I hope आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.